पेस नमबर 31 यह सब जितने भी पेस हैं यह सब आपको आपके इंटरेन्मेंट वाले ही हैं यह जान लेजिए किसी में सपोर्ट है किसी में डानस है किसी में ट्रॉफी है किसी में मूबी मेकर है यह हमारा page No. 31 है musical instrument क्या है musical instrument बजने वाले वाद देंतर जो की music में इस्तेमाल होते हैं तो इसको तो आप कॉपि में नहीं ही कर पाएंगे क्यों? क्योंकि फीगर तो आप बनाएंगे नहीं आप कोना इतना बना पाएगा जिसको आप यहीं देखिए यहीं पहचानी बुक में करके छोड़ दीजिए गया मैंस दम्यूजिकल इंस्टूमेंट्स टू देयर नेम्स यहां देखिए कुछ इंस्टूमेंट्स दिखाएं गए है और इनका नेम दिया गया है फर्स्ट है हमारा फर्स्ट क्या है सितार अब इतने सारे में देखिए आप सितार कहा है ठीक सितार आपका है बी देखिए यह देखिए बी बी क्या है सितार देखिए मैंने सितार के आगे डैस करके पेंसी क्या लिखा है B सेकंड है तबला तबला कहा है यह देखी, यह क्या है यफ, यफ हमारा तबला है, ठीक नेक्स्ट है सरोद यह कहा है A फिगर देखिए, यहाँ यह क्या है A, सरोद नेक्स्ट है ब्रिदंग यह कहा है G जिसे हम लोग क्या बोलते हैं क्या बोलते हैं इसे डोलक क्या बोलते हैं डोलक फिप्त है हार्मोनियम फिप्त हमारा क्या है हार्मोनियम तो हार्मोनियम कहा है इसको ढूढ़िए देखिए D हार्मोनियम आपका कहा है देखिए D यह आपका क्या है हार्मोनियम है फिप्थ हार्मोनियम शिक्स क्या है टंबुरीन इसको क्या बोलते हैं डफली फली क्या बोलते हैं जो बजाई जाती है सेबन हमारा है फलो बांसुरी क्या है तो बांसुरी कहा है सी देखिए यह क्या है बांसुरी आप लोग भी मेले में खरिदते हैं बजाते हैं कुछ तो आप लोग अच्छे से देखे हैं कुछ आप लोग नहीं देखे हैं ठीक इसके बाद एट है तनबुरा यह हमारा है figure draw नहीं करोगे आपको जैसे दिखाया गया है ऐसे देखके ऐसे बुक में इसके सामने लिख लो माइस दा इंस्टूमेंट, माइस दा म्यूजिकल इंस्टूमेंट टू देयर नेम्स फर्स्ट, सितार बी तबला, यफ शरोर, ए मृद्धंग, जी इसके बाद है फ्लूट, बांसली सी, इसके बाद है दनपूरा, यच नेक्स्ट वीडियो में हम आपको आपका अगला पेज क्या है पेज नमबर थार्टी टू ब्रेन पीजर्स, इसके बिसे में ये चैप्टर पढ़ाएंगे जीके में आपका पेज नमबर थार्टी वन तक कंप्लीट हो गया है और आपके एकजाम में भी पेज नमबर ट्वंटी फाइब तक ट्वंटी फोर तक आ चुका है आप लोग अपनी कॉपी में जहां भी इसको लिखेंगे फोल्ड कर देंगे और वहां डाल देंगे सेकेंड टर्म सेकेंड टर्म डालके जितना पेज रोजीके में लिखवाया जा रहा है बताया जा रहा है उसको लिखिए और हर एक चैप्टर का नोटु ग्रो आप जरूर लिखा करिए और उसको लर्ण भी किया करिए ठीक इसमें आप केवल बुक में लिखके रख दीजिए इसको आप कॉपी में नहीं लिखोगे आप लिखते हैं तो या तो आप फिगर कहीं से काट कूट के लगाईए नहीं तो जान दीजिए इसको आप ऐसे छोड़ दीजिए नेक्स्ट पे जोड़ बताएंगे उसको लिखे रहे थाएंगे